Hello friends, welcome to my channel. मेरा नाम है Arvind, आप देख रहे हैं सिर्फ फ्रेंड्स। तो आज फाइनली वो एक स्पेशल डे है जिसका इंतज़ार हर साल पूरा बॉलीवुड, पूरी बॉलीवुड की इंडस्ट्री, आप, मैं, पूरे फैंस लोग वेट करते हैं। आज है हमारे भाईजान Salman khan सुल्तान बॉडीगार्ड टाइगर का बर्थडे। तो मैं आपके लिए आज लाया हूँ टॉप 10 बॉलीवुड की Salman khan की अब तक की मेरे हिसाब से बेस्ट मूवीज़। इसकी वजह से कहीं ना कहीं जो आज स्टारडम, जो पॉपुलैरिटी, जो कहीं ना कहीं दहशत है बॉलीवुड के अंदर Salman khan का, जो लोग उनको प्यार करते हैं, सपोर्ट करते हैं, इसकी वजह कहीं ना कहीं ये मूवीज़ रही हैं। कहीं ना कहीं मूवीज़ ने काफ़ी बड़ा अपना एक इम्पैक्ट डाला है। तो चलिए फटाफट से अपने टॉप 10 बॉलीवुड मूवीज़ का लिस्ट शुरू करते हैं। तो सबसे पहले टॉप 10 में नंबर 10 पे मैंने लिखा है तेरे नाम। तेरे नाम ये मूवी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रही थी और काफ़ी ज़्यादा मतलब पॉपुलर हुई थी। हालांकि ये जब मूवी रिलीज़ हुई थी तो मूवी के टाइम पे इतनी ज़्यादा चल नहीं पाई थी, लेकिन उसके बावजूद मूवी ने 25 करोड़ अच्छी खासी एक अर्निंग की। इस मूवी के अंदर Salman khan ने रोल किया था एक राधे का, राधे मोहन, जो डीपली लव में हो जाते हैं हमारी निर्जरा के, और निर्जरा के प्यार में उनका क्या हाल होता है। इस मूवीज के सारे गाने ज़बरदस्त हैं, ऑल टाइम हिट हैं भाई, आज भी पब्लिक इसको एंजॉय करती है, हर एक जनरेशन कहीं ना कहीं इस मूवी को पसंद करती है। तो लिस्ट में नंबर 9 पे मैंने रखा है Salman khan की एक और ज़बरदस्त मूवी जो 2004 में रिलीज़ हुई थी, Mujhse shadi karogi. इस मूवी के अंदर अक्षय कुमार, Salman khan और काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से प्रियंका चोपड़ा ने भी काफ़ी ज़बरदस्त काम किया था। इस मूवी को काफ़ी ज़्यादा पब्लिक का सपोर्ट मिला था। सिर्फ और सिर्फ 19 करोड़ की बजट में मूवी बनी थी और मूवी ने काफ़ी ज़बरदस्त धुएंधार तरीके से 55 करोड़ की एक ग्लोबल अर्निंग की। ये काफ़ी ज़बरदस्त मूवी और एक तरह से हिट साबित हुई थी, लेकिन उस टाइम के हिसाब से इस मूवी को इतना ज़्यादा पॉपुलैरिटी नहीं मिल पाया। लेकिन आज भी इस मूवी को लोग पसंद करें, धीरे धीरे इसकी पॉपुलैरिटी समय के साथ कम नहीं हो पा रही है। ये काफ़ी बड़ी बात है। मेरे हिसाब से ये मूवी आज भी Superhit movies में से गिनी जानी चाहिए। अब लिस्ट में नंबर 8 पर एक ऐसी मूवी जो आपने समझ सकते हैं कि उस टाइम से Salman khan का जो कैरियर था एक Superhit movies का देने का स्टार्ट हुआ था। लिस्ट में नंबर 8 पे मैंने पर्सनली इसको रखा है Wanted. Wanted एक ऐसी मूवी थी जिसको आप डेफिनेटली एंजॉय कर सकते हैं। मतलब Salman khan का एक नया लुक, एक नए अंदाज में देखना काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से इस मूवी को पब्लिक ने काफ़ी ज़्यादा पसंद किया था। मतलब 90 करोड़ मूवी ने अच्छी खासी अर्निंग की थी और इसी के साथ Salman khan ने धीरे धीरे 100 करोड़ क्लब में शामिल होना एक लिस्ट लगाना शुरू कर दिया था अपने मूवीज़ की। मूवी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त थी, इसको पब्लिक ने काफ़ी ज़बरदस्त रिस्पॉन्स किया था। तो लिस्ट में नंबर 7 पर मैंने रखा Dabang. Dabang एक ऐसी ज़बरदस्त मूवी थी जिसने पूरे तरह से मतलब बॉक्स ऑफिस पर दबंगई मचा दी थी। इतनी ज़बरदस्त तरीके से मूवी ने धड़ाधड़ धड़ाधड़ रिकॉर्ड बनाने जा रही थी और फटाफट से इसने जिस तरह से अपने पहले दिन से लोगों के अंदर अपना जगह बनाना शुरू किया, काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से इस मूवी ने टोटल कलेक्शन किया 200 करोड़। मतलब मूवी में रिलीज़ हुई और 2010 में 200 करोड़, मतलब वाकई में आज भी ये काफ़ी बड़ा अमाउंट होता है बॉक्स ऑफिस कलेक्शन के हिसाब से। लेकिन उस टाइम पर Salman khan ने एक ऐसी मूवी रिलीज़ करके लोगों के अंदर जो अपनी पॉपुलैरिटी थी काफ़ी ज़बरदस्त तरीके से वांटेड के बाद जिस तरह से बढ़ती गई, Dabang ने उसको रुकने नहीं दिया। तो इसी तरह नंबर छः पर बॉडीगार्ड Salman khan की एक ऐसी मूवी जो सिर्फ 60 करोड़ के बजट में रेडी हुई और 240 करोड़ का एक ज़बरदस्त बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया। ये मूवी भी मेरे हिसाब से उन मूवीज़ में से शामिल है जो कहीं ना कहीं Salman khan सर के लिए काफ़ी बड़ी मतलब सक्सेस की सीढ़ी लाने में काम किया। तो अब लिस्ट में नंबर पाँच पर एक ऐसी मूवी जो आज भी अगर टीवी में लग जाए तो लोग उसे देखने से इग्नोर नहीं कर सकते। 2012 में मूवी रिलीज़ हुई एक था टाइगर, जिसने एक नया कलेक्शन का रिकॉर्ड बनाते गई। मूवी ने 320 करोड़ से भी ज़्यादा ओवरऑल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया। ये मूवी काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त रही। इस मूवी की जो सॉन्ग्स थे आज भी काफ़ी ज़्यादा वायरल चल रहे हैं, काफ़ी ज़्यादा पब्लिक इसको सुनती है और पसंद करती है। तो चौथी मूवी जिसका एक फेमस डायलॉग कि जितने सफ़ेद बाल मेरे सर और दाढ़ी में नहीं है उससे काफ़ी ज़्यादा रंगीन मेरी ज़िंदगी है। हालांकि Salman khan की ज़िंदगी तो उससे भी काफ़ी ज़्यादा रंगीन और काफ़ी ज़्यादा दिलचस्प रही है। मूवी का नाम था भारत। मूवी 2019 में रिलीज़ हुई। मूवी ने इतनी ज़बरदस्त तरीके से एक अर्निंग की, फिर एक बार 320 करोड़ की काफ़ी ज़्यादा शानदार बॉक्स ऑफिस कलेक्शन करते हुए Salman भाईजान ने फिर एक बार प्रूफ कर दिया कि बॉलीवुड का सुल्तान, बॉलीवुड का बादशाह कौन है। नंबर थ्री पर मेरी पर्सनल फेवरेट मूवीज़ में से फिर एक बार bajrangibhaijaan। bajrangibhaijaan एक ऐसी ज़बरदस्त साबित हुई जिसके अंदर मुन्नी और Salman भाईजान और ऊपर से वो रिपोर्टर भाई, मतलब ये आज भी मूवी जब आती है तो कहीं ना कहीं वो मुन्नी को लोग ज़रूर याद करते हैं। मुन्नी क्या कर रही होगी, क्या मुन्नी फिर एक बार मूवी लाएगी नहीं लाएगी, ये तो अलग बात है। लेकिन इस मूवी के साथ ही Salman khan से जो उम्मीदें हैं लोगों की इतनी ज़बरदस्त तरीके से बढ़ने लगे कि आज भी वो रुकने का नाम नहीं लेगी। मूवी ने 400 करोड़ का ओवरऑल बॉक्स ऑफिस कलेक्शन किया। 400 करोड़ मतलब इस मूवी का बजट इतना ज़्यादा हाई फाई नहीं था, उसके बावजूद मूवी ने इतनी शानदार अर्निंग की। मूवी की स्टोरी काफ़ी ज़बरदस्त थी, हर एक चीज़ परफेक्ट था। मूवी में Salman khan ने जो एक्टिंग किया, जो एक्शंस डाले, जो इमोशंस डाले, कहीं ना कहीं उसने पब्लिक के दिल पर राज किया और इसका जो परिणाम आया 400 करोड़ की कलेक्शन का ना, ये वाकई में काफ़ी ज़्यादा शानदार निकला। इसमें नंबर टू पर मेरी फेवरेट मूवी tigerzindahai। मतलब एक था टाइगर की ज़बरदस्त सक्सेस के बाद उसका सीक्वल लाना 2017 में tigerzindahai, इतनी ज़बरदस्त पब्लिक का रिस्पॉन्स यार, मतलब इस मूवी ने जो एक ज़बरदस्त रिकॉर्ड बना दिया बॉक्स ऑफिस पर। 400 करोड़ 300 करोड़ छोड़ो, इस मूवी ने तो 560 करोड़ की ओवरऑल अर्निंग की। 560 करोड़ सोचने की बात है, काफ़ी बड़ा अमाउंट। Salman khan की अब तक की बेस्ट से बेस्ट मूवीज़ में से एक tigerzindahai और ये जिंदा थी, जिंदा है और जिंदा रहेगी। इतनी शानदार मेरी पर्सनल फेवरेट मूवी में से एक, जिसको आप डेफिनेटली देखो। अगर इसको नहीं देखा तो आपने काफ़ी ज़बरदस्त एक मूवी मिस कर दोगे। तो फाइनली लिस्ट की नंबर वन मूवी, मेरी पर्सनल लिस्ट में नंबर वन मूवी जिसको मैंने रखा है। इस मूवी को रखने का काफ़ी बड़ा एक मतलब मेरे हिसाब से मकसद था, क्योंकि ये मूवीज़ पर्सनली फेवरेट तो है, ऊपर से मूवी के अंदर जो स्टोरी है कहीं ना कहीं एथलीट लोगों के ऊपर दिखाई गई है, किस तरह से एक एथलीट काफ़ी टाइम के बाद कमबैक करता है एक नए फील्ड में, उसके बाद उसके अंदर सक्सेस लाना। ये मूवी की स्टोरी काफ़ी ज़बरदस्त थी। मूवी का नाम है सुल्तान, आप जाने गए होंगे। सुल्तान एक ज़बरदस्त सक्सेस साबित हुई Salman khan के लिए, बॉलीवुड के लिए, और आप हमारे लिए एक ज़बरदस्त तोहफा था जिस मूवी ने साढ़े छः सौ करोड़ की अर्निंग की। साढ़े छः सौ करोड़ मतलब यार ये बोलने में काफ़ी छोटा वर्ड है, लेकिन एक ज़बरदस्त मूवी, ऐसी ज़बरदस्त मूवी जिसने एक बार बॉक्स ऑफिस पर चल गई तो रुकने का नाम नहीं लिया। इस मूवी ने काफ़ी ज़बरदस्त सॉन्ग्स दिए, मूवी की स्टोरी काफ़ी ज़्यादा शानदार है। आप में से 99% लोगों ने मूवी को जरूर देखा होगा, कुछ ही मतलब गिने चुने महारथी लोग होंगे जिन्होंने ये मूवी नहीं देखा। सुल्तान, इस मूवी को आप डेफिनेटली देखो, एंजॉय करो, और लिस्ट की बाकी जो नॉन मूवीज़ हैं उनको भी आप डेफिनेटली एंजॉय करो। सभी मूवी शानदार है। Salman khan की अब तक की बेस्ट मूवीज़ ये हैं मेरे अकॉर्डिंगली। अगर इनमें से कुछ मूवीज़ आपकी पर्सनल फेवरेट नहीं आ पाई तो उसके लिए I am sorry, but ये मूवी वाकई में मेरे हिसाब से इन मूवीज़ ने जो सक्सेस की सीढ़ी चढ़ाई है Salman khan को, जो पॉपुलैरिटी, जो उनकी दहशत है आज बॉलीवुड में, कहीं ना कहीं ये मूवीज़ का काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट रहा उस चीज़ के लिए। तो इसी के साथ ख़त्म करते हैं। अगर आपको मेरी लिस्ट के दसों मूवीज़ पसंद आई तो please hit the like button. अगर इसमें से कोई मूवीज़ छूट गई है तो मुझे आप comment करके बता सकते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो please subscribe to my channel for the latest upcoming videos. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और फिर एक बार happy birthday to the Salman Khan, the Bhaijaan of Bollywood. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।